सो फाइनली इस वीडियो में तुम्हें मिलने वाली है three funny mini vlogs background music. पिछले वीडियो में मैंने इन ब्लॉगर्स के बैकग्राउंड म्यूजिक प्रोवाइड करा था जिसमें व्यूज वन लाख के करीब हो चुके हैं और इस वीडियो में तुम्हें jatin grover, N I T N Saurabh और सारांश यूनिवर्स का बैकग्राउंड म्यूजिक प्रोवाइड करने वाला हूं, जिसे यूज करके तुम अपने एक सिंपल सा ब्लॉग को मोर इंटरेस्टिंग बना सकते हो और इससे तुम्हारे वीडियो में व्यूज इंक्रीज होने की चांसेस भी बढ़ जाएगी। एंड वीडियो में आगे मैंने शॉर्ट्स मोनेटाइजेशन पॉलिसी के बारे में कुछ जरूरी बातें शेयर किया है, जिसे जानने के बाद तुम अपने वीडियोस को कॉपीराइट क्लेम से बचा सकते हो, तो उस पार्ट को बिल्कुल भी मिस मत करना। वेल, सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ जतिन ग्रोवर के इस बैकग्राउंड म्यूजिक के बारे में। तो गाइस इस म्यूजिक का नेम है जज in Paris by Media Right Production. ये म्यूजिक आपको ऑडियो लाइब्रेरी यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। आपको पता ही होगा ये चैनल यूट्यूब पे कॉपीराइट फ्री म्यूजिक प्रोवाइड करता है। म्यूजिक का टाइटल वगैरह तुम्हें यहाँ पे दिख रहा होगा, तो यूट्यूब पे जाकर तुम इसे सर्च कर लेना। शॉर्ट्स एंड लॉन्ग दोनों ही फॉर्म में तुम इस गाने को फ्री में यूज कर सकते हो। बस अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये वाली text as a credit mention कर देना, जैसे मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया है। ओके, सो अब हम बात करेंगे सारांश यूनिवर्स के इस बैकग्राउंड म्यूजिक के बारे में। गाइस इस बी जी एम के लिए आपको यूट्यूब पे सिंपली ये वाली टेक्स्ट सर्च करना है और फिर आपके सामने ये म्यूजिक आ जाएगी, आप इसे डाउनलोड कर लेना। अगर आपको इस बी जी एम का डायरेक्ट डाउनलोड लिंक चाहिए तो मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं मेरे इस I D पे, और मैं वहां पे आपको इस म्यूजिक का डाउनलोड लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी और कोई दूसरा बैकग्राउंड म्यूजिक चाहिए तो भी आप मुझे वहां पे मैसेज करके पूछ सकते हैं। मेरे इंस्टा I D का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम बात करेंगे N I D N Saurabh के बैकग्राउंड म्यूजिक के बारे में। गाइज इस बैकग्राउंड म्यूजिक का नेम है do it, जो आपको इंफ्रैक्शन म्यूजिक यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। सिंपली ये वाली टेक्स्ट यूट्यूब पे सर्च करते ही तुम्हारे सामने ये म्यूजिक आ जाएगी, तुम इसे डाउनलोड कर लेना। अदरवाइज तुम इंस्टा पे मुझे डी एम करके इसका डाउनलोड लिंक मांग सकते हो। एंड हाँ, इनमें से जो भी बैकग्राउंड म्यूजिक तुम अपने वीडियोस में यूज करने वाले हो मुझे अपने वीडियोस में मेंशन जरूर करना। मैं अपने यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट और मेरे इंस्टा स्टोरी पे तुम्हारे वीडियो शेयर कर दूंगा, जिससे तुम्हारे वीडियो में थोड़ी सी व्यूज इंक्रीज होने में हेल्प हो जाएगी। सो गाइज अब हम बात करेंगे यूट्यूब शॉर्ट्स कॉपीराइट पॉलिसी के बारे में। एक शॉर्ट्स क्रिएटर को इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है। तो इस पॉलिसी के हिसाब से अगर आप यूट्यूब के शॉर्ट्स लाइब्रेरी से किसी भी सॉन्ग या फिर म्यूजिक को अपने शॉर्ट्स में यूज करते हैं तो आपके वीडियो में कभी भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। बट जो बैकग्राउंड म्यूजिक शॉर्ट्स लाइब्रेरी में नहीं है, अगर आप उस बैकग्राउंड म्यूजिक को अपने वीडियोज में यूज करते हैं then आपके शॉर्ट्स में कॉपीराइट क्लेम या फिर स्ट्राइक भी आ सकता है। और ये तीनों म्यूजिक में से सिर्फ यही म्यूजिक शॉर्ट्स लाइब्रेरी में अवेलेबल है जिसे जतिन ग्रोवर अपने ब्लॉग में यूज करते हैं। बाकी और दोनों म्यूजिक यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। सो, अगर आप सारांश यूनिवर्स और N I T N Saurabh के बैकग्राउंड म्यूजिक को अपने वीडियोस में यूज करना चाहते हैं तो आपको उस म्यूजिक के ओनर के साथ बात करके परमिशन लेना होगा, वरना अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस म्यूजिक की डिटेल्स, चैनल लिंक्स वगैरह मेंशन कर देना, ऐसे में आपके वीडियो में कॉपीराइट क्लेम आने की चांसेस कम हो जाएगी। मैं भी उन म्यूजिक ओनर के साथ बात करने की ट्राई कर रहा हूँ, जैसे उनकी तरफ से कुछ रिप्लाई आता है मैं आपको उसके बारे में सारी जानकारी दे दूंगा, ठीक है। और वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी उसके बारे में अपडेट कर दूंगा, तो फिक्र करने की कोई बात नहीं है। आप इन म्यूजिक को अपने शॉर्ट्स में यूज कीजिए, बस क्रेडिट के तौर पर म्यूजिक की डिटेल्स वगैरह डिस्क्रिप्शन में जरूर मेंशन कर देना। बाकी नेक्स्ट वीडियो में आपको और कौन सी बैकग्राउंड म्यूजिक चाहिए कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल पर नहीं होता यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना ऐसी और भी इंटरेस्टिंग बैकग्राउंड म्यूजिक पाने के लिए।